हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप सब? आई थिंक अच्छे होंगे। और अभी दोपहर का एक सवा के लगभग का टाइम हो रहा है और मैं यहाँ पे बना रही हूँ पुलाव और वेजीटेबल पुलाव। तो उधर बास्केट में मैंने सब्जियाँ काट के रखी हैं, उसमें है गाजर, आलू और गोभी और मटर। जो सब्जियाँ मेरे पास अवेलेबल थी वो मैंने काट के इसमें धो के रखी हुई हैं। और कढ़ाई में मैंने डाला है थोड़ा सा रिफाइंड और थोड़ा सा घी, एक चम्मच के लगभग घी डाला है। और इधर अनियन काटा है मैंने और ऑयल को गर्म होने रखा है घी को। और अनियन काट के फ्राई कर दूँगी मैं उसमें। और मैंने ये वीडियो पूरा बनाने की कोशिश की थी कि पूरा वीडियो बनाऊँगी, लेकिन पता नहीं क्या हुआ था। आ, मैंने वीडियो ऑन नहीं, फ़ोन का कैमरा जो था वो ऑन करना मैं भूल गई थी और अपने आ, जो पुलाव बना रही थी उसमें मैं लगी पड़ी थी बनाने में, तो वो पूरा वीडियो शूट नहीं हो पाया है। तो जितना हुआ बस उतना ही मैंने इसमें डाल दिया है। इधर मैंने प्याज फ्राई होने को रख दिया उसमें और इसमें मैं खड़े मसाले डालना भूल गई थी, तो बाद में अनियन डालने के बाद में मुझे याद आया कि मैं थोड़ा सा इसमें तेज़ पत्ता डाल दूँ। आप लोग चाहें तो और भी खड़े मसाले डाल सकते हैं। तो मैंने तेज़ पत्ता डाल दिया है उसको और उसको फ्राई होने के लिए छोड़ दिया है। इधर मैं टमाटर के स्लाइस कर लूँगी। ज़्यादा महीन चॉप नहीं किया था मैंने उसको, बस केवल पतले पतले स्लाइस काट लिए थे, तो बस उतना काफ़ी था मेरे लिए। मैं ज़्यादातर इसी तरीके से टमाटो वगैरह जो कुछ होता है इसी तरीके से डालती हूँ। और ये देखिए टमाटो के बाद का वीडियो नहीं बन पाया, सीधे उसमें जो सब्जियाँ डाली थी मैंने वो सब्जियाँ दो मिनट के लिए पकाई थी। तो सीधे वहाँ जब मैंने फ़ोन देखा तो वहाँ पे मुझे पता चला अरे इसमें कैमरा तो चल ही नहीं रहा है। फिर उसके बाद मैंने कैमरा चलाया था, तो सॉरी वो मैं इसमें ऐड नहीं कर पाई। तो उसमें मैंने वही नॉर्मल मसाले डाले थे, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और थोड़ा सा इसमें बिरयानी मसाला डाला था बस। और सब्जियाँ डाल के तीन चार मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया था। तो चावल मैंने पहले से ही धो के रखे थे, तो चावल धुलने के बाद मैंने उसमें डाल दिए हैं और अपने हिसाब से इसमें पानी डाल देना है। तो इसमें मैंने पानी भी डाल दिया था। और नमक मैं हमेशा बाद में डालती हूँ क्योंकि मुझे आइडिया नहीं होता है नमक का, पहले नमक डालूँ तो मुझे आइडिया नहीं मिलता है नमक का, तो मैंने मैं बाद में ही ज़्यादातर नमक डालती हूँ। थोड़ा सा पहले डाल देती हूँ मसाले में, और बाद का मैं बाद में ही डालती हूँ, क्योंकि उसके बाद ही मुझे आइडिया लग पाता है कि कितना नमक इसमें डलेगा। बहुत से लोग होते हैं कि पहले ही डाल देते हैं, उनको आइडिया रहता है, लेकिन मुझे इस चीज़ का आइडिया बिल्कुल नहीं रहता। और मैं जो भी बात कर रही हूँ, वो जो बगल में मेरे भाभी रहती हैं, उनसे बात कर रही हूँ, वो मुझे कुछ पूछ रही थी तो उसका आंसर दे रही थी मैं। तो यहाँ पर मैंने राइस बनने के लिए रख दी है पुलाव और बस गैस को मीडियम करके छोड़ दिया था मैंने और ये सारी स्लैब को मैं पोंछ दूँगी। हाथ क्या साफ़ करते रहो तो, तो फिर ठीक रहता है। अगर थोड़ा सा भी ढील दे दो काम में तो फिर वो फिर काम लेट ही होता चला जाता है और अक्सर कर मेरे साथ ऐसा कुछ ज़्यादा ही होता है। तो राइस मेरे बन चुके थे और यहाँ पर मेरा बेटा बैठा हुआ है क्योंकि उसको लग रही थी भूख तो मैं राइस लेने के लिए गई थी और मैं हम दोनों ने माँ बेटे ने राइस खाए थे। उसके पुलाव जो बनाए थे मैंने वो थोड़ा सा लस्सी चला के उसमें काला नमक डाल के उसके बाद हम दोनों माँ बेटे ने राइस खाए थे। और टीवी देख रहा है मेरा बेटा, जितना बड़ा होता जा रहा है उतना ही ये मेरे हाथ से खाना खाना सीख रहा है। छोटा था तो अपने आप से खुद से खा लेता था खाना, लेकिन जितना ये बड़ा हो रहा है इसको इसको अपना काम खुद करना चाहिए तो ये अपनी माँ पे पूरा डिपेंड हो रहा है। लेकिन इसकी आदत ये मुझे चेंज करनी पड़ेगी। और यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं हम दोनों माँ बेटे जो वेजीटेबल पुलाव बनाए थे वो, और सच में बहुत टेस्टी बने थे कढ़ाई में। कुकर में भी बन जाते हैं लेकिन कढ़ाई में बहुत टेस्टी बने थे। तो हम दोनों माँ बेटे का जो लंच था वो हो चुका था, बस केवल पुलाव ही बनाया था मैंने, पुलाव और छाछ थी। और इधर मैं अपना क्लीनिंग करने बैठ गई हूँ। सोफ़े को मैं डेली रोज़ ऐसे कपड़े से झाड़ देती हूँ, जिससे कि जो रोज़ की धूल मिट्टी आती है वो साफ़ हो जाती है। तो वही कर रही हूँ मैं अभी, इसको सोफ़े को अच्छे से कपड़े से झाड़ रही हूँ। और झाड़ने के बाद मैं इसको वही नॉर्मल जो क्लीनिंग होती है, झाड़ू पोछा अपना वो करूँगी।
और इधर मैंने जो डस्टबिन है वो धो रही हूँ मैं यहाँ पर। एक बार को जो गीला कचरा होता है उसका तो खैर डेली ही साफ़ करना पड़ता है उसको तो। जो एक बार को जो सूखा कचरे का जो डस्टबिन है वो आप चाहें दो दिन में या तीन दिन में साफ़ कर सकते हैं, वो चलेगा। लेकिन जो गीले कचरे, गीला वाला कचरा का डस्टबिन होता है उसको डेली ही साफ़ करना पड़ता है, नहीं तो स्मेल आने लगती है और कीड़े भी आने लगते हैं। तो मैंने यहाँ पर दोनों डस्टबिनों को साफ़ साफ़ कर दिया है और इधर मुझे पोछा लगाना है अभी अपने घर में तो उसके लिए पानी भर रही हूँ। तो इससे मोप करूँगी मैं अपने घर में। तो ये जो डस्टबिन मेरे धुल चुके हैं, इनको मैं ऊपर ग्रिल पे सुखा दूँगी। यहाँ पर सुखा दिया। गीले में अगर कचरा रखेंगे तो फिर वो चिपकने सा लगता है तो इसलिए यहाँ पर ड्राई करने के लिए रख दिया मैंने दोनों। तो अच्छे से सूख जाएँगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि यहाँ पे काफ़ी गर्म मतलब धूप भी आती है थोड़ी बहुत और बाहर है, हवा चल रही थी तो अच्छे से सूख भी जाएगा, जो स्मेल वगैरह होती है वो निकल जाएगी। और यहाँ पर मैं अपने पोछे की तैयारी कर रही हूँ। इसमें डाला है मैंने जो फ्लोर क्लीनर आता है वो। मैंने क्या करा, इस पूरे फ्लोर फ्लोर क्लीनर में एक ढक्कन डेटॉल का वो पूरा इसमें डाल दिया। मैंने कहा डेली डेली डेटॉल इसमें डालूँगी तो उससे बेटर है कि मैं इसमें ही डाल दूँ। तो उसी जो बॉटल थी उसी में मैंने डाल दिया था फ्लो, फ्लोर क्लीनर में एक ढक्कन भर के पूरा डेटॉल का, जिससे रोज़ रोज़ का टेंशन ख़त्म हो जाएगा कि अभी इसमें मुझे डेटॉल डालना है। तो अभी मैं फ़टाफट से अपना घर क्लीन कर दूँगी और इससे मुझे हैबिट हो गई है इससे मोप करने की, मोपिंग करने की। तो अभी मैं बैठ के पोछा लगाती हूँ तो मुझे आ, वो मतलब कंफर्टेबल नहीं रहता है मेरे लिए, मैं इसी में कंफर्टेबल रहती हूँ। और फटाफट से ये है कि पोछा भी लग जाता है बेड के नीचे भी और सोफ़े वोफ़े के नीचे जहाँ हमारा हाथ नहीं जा पाता है वहाँ पे हाथ लग जाता है। और इधर मेरी एक छोटी सी बालकनी है पीछे, तो मैं उसको भी रोज़ डेली ऐसे ही, छोटी ही बालकनी है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो वहाँ पे भी मैं ऐसे ही पोछा मार देती हूँ तो डेली क्लीन बनी रहती है। क्योंकि बाहर मेरी तुलसी लगी हुई है तो वहाँ पे मैं सुबह शाम दीपक जलाती हूँ तो इसलिए फिर वहाँ पे भी ऐसे ही एक मोप मार देती हूँ तो साफ़ हो जाता है। तो अब बस अपने घर को क्लीन कर दूँगी ऐसे।
और पोछा एक तो ये है कि दिन में दो बार भी लग जाता है मेरा, कभी एक ही बार लगता है, लेकिन इतना गंदा नहीं होता, लेकिन कभी कभी मैं दो बार भी कर देती हूँ, सुबह भी लगा देती हूँ। और सुबह तो खैर अच्छे से लगता ही है, शाम को भी कभी कभी मैं फटाफट से सामने सामने पोछा मार देती हूँ। तो ये है कि घर थोड़ा सा अच्छा लगता है, टाइल एकदम चमकती रहनी चाहिए तो ख़ुद को भी अच्छा लगता है और सामने वाला जो कोई आता है उसको भी अच्छा लगता है। तो बस मेरी क्लीनिंग का काम चालू है और अभी बेटे की छुट्टियाँ हैं तो एग्ज़ाम तो इनके कैंसिल हो ही चुके हैं। तो चलिए बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को मेरा वीडियो।